हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube technology channel mister bot. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि age calculater को कैसे हम excel sheet के अंदर बनाएंगे। तो जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने ऑलरेडी फॉर्मेटिंग किया हुआ है, बाकी अभी इसमें कुछ नहीं किया है मैंने, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले हम इसका फंक्शन समझ लेते हैं। जैसे मैं यहाँ पे अभी नेम के हूँ तो नेम में तो यहाँ सिंपल सा यूज़र का नेम डाल देंगे और यहाँ पे कुछ नहीं करना। मेन काम है फ्रेंड्स यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का। जैसे मैं यहाँ पे रैंडमली कोई भी डेट ऑफ बर्थ अगर मैं यहाँ पे एंटर करूँ तो होगा क्या, तो ये जो ईयर्स वाला सेक्शन है यहाँ पे जो है मेरे को टोटल ईयर्स बताएगा कितने साल हो गए, यहाँ पे टोटल मंथ्स बताएगा और यहाँ पे टोटल डेज बताएगा, यानी इतने साल इतने महीने इतने दिन हो गए हैं, ठीक है, कैलकुलेट करके बताएगा। टोटल ईयर्स में यहाँ पे ये बताएगा कि टोटल कितने साल हो गए हैं, टोटल मंथ्स में टोटल सम बताएगा मंथ्स का, और टोटल डेज में टोटल सम बताएगा टोटल डेज का। तो ये जो है इस तरीके से यहाँ पे वर्क करेगा। और ये जो डे वाला सेक्शन है यहाँ पे ये बताएगा कि उस दिन कौन सा था, संडे था, मंडे था, ठीक है, जो भी दिन था वो दिन कौन सा दिन था, ये जो है यहाँ पे हमें इन्फॉर्मेशन देगा। तो चलिए देखते हैं कि इसके अंदर हम कैसे जो है यहाँ पे काम करेंगे। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक रैंडम सा नेम डाल देता हूँ जिसका नाम है सचिन, ठीक है, और यहाँ पे मैं एक डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ पे डाल देता हूँ। तो जैसे यहाँ पे मैं डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ पंद्रह नवंबर दो हज़ार दस, ठीक है, मैंने यहाँ पे एक डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ पे डाल दी पंद्रह ग्यारह दो हज़ार दस। अब यहाँ पे हमें कैलकुलेशन करना है, क्या कैसे करना है वो चीज़ देखते हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, देखिए ईयर्स वाले सेल में जाना है और यहाँ पे आपको इक्वल टू लिखना है, यहाँ पे आपको लगाना है फॉर्मूला, ठीक है, यहाँ पे आपको इक्वल टू लिखना होगा डेट if, ठीक है, डेट if यहाँ पे लगाना पड़ेगा। अगर आप सभी एक्सेल के पुराने वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे ये फॉर्मूला आपको देखने को मिलेगा, नए वर्जन में देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ आप जो है इसको नए वर्जन्स में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो है आपको ये बताना है डेट ऑफ बर्थ कहाँ है, तो डेट ऑफ बर्थ ये रही, तो इसको मैं सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पे ये बताना होगा आज का दिन क्या है, ठीक है, या तो आप यहाँ पे खुद मेंशन कर सकते हैं, लेकिन उससे बढ़िया जो है मैं आपको एक बात बोलूँगा कि आप यहाँ पे टुडे फॉर्मूले का यूज़ करें, ठीक है। आप यहाँ पे लिखिए टुडे, ठीक है, टुडे फॉर्मूला क्या करेगा, आज की डेट बता देगा, ठीक है, आज क्या डेट है। तो सबसे अच्छा है जब भी हम इस, इस शीट को ओपन करेंगे टुडे फॉर्मूला यहाँ पे लगा रहेगा तो हमें दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद जो है आपको ये से क्या बताना है कि यहाँ पे ईयर प्रिंट करना है, ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे कैपिटल वाई और ब्रैकेट कर देंगे क्लोज। अब जैसे मैं एंटर करूँगा तो देखिए इसने टोटल ईयर्स कैलकुलेट करके मेरे को बता दिया है। अब ऐसे ही यही काम हमें मंथ्स में करना है, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा इक्वल टू डेटेड if, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो आपको ये बताना है कि कौन सी डेट, तो डेट ऑफ बर्थ ये रही हमारी, इस डेट को मैं सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। अब इसके बाद जो है टुडे फॉर्मूला लगेगा, ठीक है, जिससे कि ये हमें आज का दिन बता देगा। बस इसे हमें ओपन क्लोज कर देना है। और इसके बाद जो है आपको ये बताना है कि आपको यहाँ पे प्रिंट क्या कराना है। तो हम अपने केस में क्या प्रिंट कराना चाहते हैं, मंथ प्रिंट कराना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा एम और कर देंगे यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज। जैसे आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे टोटल मंथ्स जो है कैलकुलेट करके बता देगा। अब बारी आती है डेज़ की। तो डेज़ कैसे कैलकुलेट करना है, यहाँ पे आपको लिखना है इक्वल टू डेटेड if. अब आपको यहाँ पे डेट को सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब आपको आज का दिन देखना है। आज का दिन देखने के लिए क्या करेंगे, हम टुडे फॉर्मूला का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे टुडे, ठीक है। अब इसको कर देंगे यहाँ से क्लोज। अब जो है हमें यहाँ पे डे प्रिंट कराना है, तो हम चाहते हैं कि मंथ के बाद डे प्रिंट हो। तो यहाँ पे हम यहाँ पे करेंगे एम यानी मंथ और उसके बाद डे, ठीक है। मंथ के बाद डे हम यहाँ पे प्रिंट करा देंगे, इसको क्लोज कर देंगे और एंटर कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इस डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से इसे सचिन को दस साल एक सौ छब्बीस महीने सात दिन हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पे हमने जो है एक गड़बड़ कर दी है। गड़बड़ क्या कर दी है फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे जो है ना सिर्फ एम लिखा है, यानी सिर्फ मंथ को प्रिंट कराया, लेकिन हमने ईयर वाला मंथ प्रिंट नहीं कराया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फॉर्मूले में एडिट करेंगे। तो हम चाहते हैं कि ईयर के बाद मंथ प्रिंट हो, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा वाई और कर दूंगा यहाँ पे मैं एंटर। तो आप देख सकते हैं दस साल छः महीने सात दिन हो चुके हैं, ठीक है। अब बारी आती है टोटल ईयर की, टोटल मंथ्स की और टोटल डेज़ की। तो अब देखते हैं कि यहाँ पे हमें टोटल सम कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है। यानी टोटल हमें बस यहाँ पे ईयर बता दे, बारह महीने तेरह महीने ना बताए, टोटल करके जितने ईयर्स होते हैं उतने बता दे, टोटल मंथ और टोटल डेज।
इसीलिए समझ रहे हो, समझ रहे हो आप, समझ रहे हो ना?
तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे सेम यही काम करना है, आपको यहाँ लिखना है इक्वल टू डेटेड if, इस फॉर्मूले को लगाना है। अब आपको यहाँ से डेट को सिलेक्ट करना है। डेट सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है यहाँ पे अब टुडे बताना पड़ेगा, आज का दिन बताना है। तो आज का दिन मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूँगा, इसका कर दूंगा क्लोज। अब क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे ईयर प्रिंट हो, तो ईयर प्रिंट के लिए सिर्फ क्या करना है, हमें वाई करना है, ठीक है फ्रेंड्स। और कर देना है इसको क्लोज, कर देना है एंटर। तो टोटल साल बता दिए इसने। यही काम हमें टोटल मंथ्स में करना है। तो जैसे यहाँ पे मंथ टोटल सिक्स बता रहे हैं हमें, लेकिन टोटल कैलकुलेशन करनी है दस साल में कितने महीने हो गए इसको, ठीक है। तो टोटल बताएगा यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको लिखना है डेटेड if. अब क्या करना है, आपको डेट को सिलेक्ट करना है, ठीक है। आज का दिन इसको बताना है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम टुडे फार्मूला का यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स आपको मैं इसलिए अच्छे से बता रहा हूँ जिससे कि आपके दिमाग में जो है अच्छे से जो है बातें सेट हो जाए और फॉर्मूला जो है आपको याद रहे, ठीक है। टुडे बताने के बाद अब आपको क्या करना है, इसमें मंथ बताना है। तो पहले तो हमने यहाँ पे मंथ आपको बता दिया था, यहाँ पे हम डायरेक्टली मंथ प्रिंट कराएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं डायरेक्टली एम लिखूंगा और इसको कर दूंगा क्लोज।
आप ये बात समझिए तो टोटल दस साल में एक सौ छब्बीस महीने हो चुके हैं। ठीक है, एक सौ छब्बीस महीने दस साल में हो चुके हैं। अब हमें टोटल डेज़ कैलकुलेट करना है, तो डेट कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो उसके लिए भी यहाँ पे सेम चीज़ है। यहाँ पे हम लिखेंगे डेटेड if, bracket करेंगे ओपन, डेट करेंगे सिलेक्ट। अब इसके बाद जो है आपको आज की डेट बतानी है, तो यहाँ पे यूज़ करेंगे हम टुडे फार्मूला और इसको कर देंगे यहाँ से क्लोज। अब यहाँ पे हमें क्या बताना है, टोटल नंबर ऑफ डेज बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ मैं डी लिखूंगा और इसको कर दूंगा यहाँ से क्लोज और इसको कर दूंगा एंटर। तो इसने देखिए मेरे पास रिजल्ट जो है बता दिया है, यानी इस डेट के हिसाब से पंद्रह नवंबर दो हज़ार दस के हिसाब से आज की डेट के अकॉर्डिंग टुडे, यानी आज के दिन के हिसाब से दस साल छः महीने सात दिन हो चुके हैं। टोटल ईयर्स की मैं बात करूं तो दस साल हो चुके हैं, टोटल मंथ्स एक सौ छब्बीस मंथ हो चुके हैं और टोटल डेज़ की मैं बात करूं तो तीन आठ चार एक डेज़ कंप्लीट हो चुके हैं। ठीक है, अब बारी आती है फ्रेंड्स यहाँ पे डे की। अब हमें दिन कैसे पता लगाना है कि आज दिन कौन सा है, तो ये भी बहुत सिंपल सा है। यहाँ पे हम यूज़ करेंगे टेक्स्ट फार्मूला, तो यहाँ पे इक्वल टू टेक्स्ट। ठीक है, अब टेक्स्ट में आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे आप इसको देखिए इसका सिंटैक्स वैल्यू, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, वैल्यू देनी है, यानी डेट को सिलेक्ट कर देना है। अब इसके बाद जो है आपको यहाँ पे इसको बताना पड़ेगा कि आप डी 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 मैंने कर दिया। डी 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 करने से क्या होगा कि मेरे को वेडनेसडे, थर्सडे, मंडे, संडे जो भी होगा वो पूरी डिटेल यहाँ पे मेरे को जो है प्रिंट कर देगा। मैं आपको दिखाता हूँ। और जैसे मैं इसको एंटर करूँगा तो देखिए इसने बता दिया कि आज के दिन मंडे था। अगर मैं यहाँ पे तीन डी करता तो देखिए क्या होता, मैंने यहाँ पे तीन डी किया तो यहाँ पे सिंपल सा इसने एम ओ एन बता दिया। ठीक है, आप चार भी कर सकते हैं, दो भी कर सकते हैं, एक भी कर सकते हैं। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे एक करता तो एक में क्या आता, तो एक में यहाँ पे फिफ्टीन आता। अगर मैं यहाँ पे एक डी और बढ़ा दूँ, मैं यहाँ पे चार डी कर देता हूँ क्योंकि मेरे को पूरी स्पेलिंग थोड़ा दिखने में ज़्यादा अच्छा लगता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि हमारा age calculater जो है रेडी है। अब आपको क्या करना है, इसको कंट्रोल एस करके सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको नेक्स्ट टाइम यहाँ पे कोई भी डेट ऑफ बर्थ आप एंटर करेंगे तो ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। तो चलिए करते हैं। अभी इसमें डली हुई है पंद्रह ग्यारह दो हज़ार दस। अब हम यहाँ पे कोई नई डेट ऑफ बर्थ डालते हैं। मैं यहाँ पे डालता हूँ ग्यारह एक उन्नीस सौ पचास और करता हूँ यहाँ पे मैं एंटर। तो यहाँ पे देखिए ईयर्स बता दिए कितने हो गए, Total month, total days और टोटल ईयर्स, टोटल मंथ्स कितने हो गए और टोटल डेज यहाँ पे कितने हो गए। तो seventy one years four months eleven days हो चुके हैं। और अगर इसके टोटल सम की बात करूँ तो आप देखिए इतने सम जो है हो चुका है। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी को वीडियो जो है ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आप सभी को इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आप सभी का रिप्लाई जरूर करूंगा। तो मैं मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।